हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो आज मैं लेकर आई हूँ शेयर करने के लिए आप सभी के साथ में एक बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार क्रिस्पी कुरकुरा स्नैक बनाने की रेसिपी, जिसे बच्चे बड़ों सभी को अच्छा लगता है। एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही ईजी, सिंपल और न्यू रेसिपी है। इसे बनाने के लिए फ्रेंड्स हमें गेहूँ का आटा लेना है एक कप, इसमें हमें कलौंजी डालनी है, अजवाइन डालना है, इसी के साथ हमें इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक डालना है। मैंने एक चम्मच लिया है और अब इसमें मैं दो छोटे चम्मच तेल डाल रही हूँ। इन सारी ही चीज़ों को हमें आटे में डाल देना है और डालकर हाथों से अच्छे से मिलाकर मिक्स कर लेना है, जिससे ये पूरा जो मिक्सचर है हमारा मिल जाए। और अब इसमें हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालना है और पानी डालकर इसका नरम आटा गूँथ लेना है। तो इस तरह से ये वाला जो स्नैक है ना फ्रेंड्स, आप कभी भी बना सकते हैं। जब आपको ज़ोरों की भूख लगे या फिर बच्चे डिमांड करें इंस्टेंट कुछ बनाने का, तो इस रेसिपी को डेफिनेटली ज़रूर ट्राई कीजिएगा। शाम के टाइम पे भी इसे बना सकते हैं आप। डो लग चुका है, इसे साइड पे कर लेते हैं। और अब हम आते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जिसमें हमें करना क्या है कि एक पैन लेनी है, कुछ कटिंग्स कर लेनी है और इधर हमें इसमें थोड़ा सा तेल डालना है। तेल जैसी गर्म हो जाती है इसमें हमें प्याज डालनी है। मैंने एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज ली है और इस प्याज को मैं ऑयल में फ्राई कर ले रही हूँ। प्याज को हल्का सा सुनहरा होने तक फ्राई करना है और बीच बीच में कुछ चीज़ें भी डालनी है। तो अब इसमें मैं बारीक कटी हरी मिर्च डाल रही हूँ। मैंने एक हरी मिर्च बारीक काट कर डाली है। इसी के साथ मैं यहाँ पे इसमें टमाटर भी डालूंगी। तो मैंने एक टमाटर भी लिया है, बारीक काट कर डाला है और प्याज टमाटर को साथ में ही भून लेते हैं। जैसे प्याज टमाटर कुक हो रहा है, फ्लेम हाई है, तो अभी इसमें थोड़ा सा लहसुन अदरक का पेस्ट डाल दीजिए। मैंने तकरीबन एक छोटे चम्मच से भी कम ही लिया है और इस मसाले को प्याज टमाटर हरी मिर्चों के साथ में भून लेती हूँ, जिससे इसकी जो रॉ स्मेल है, कच्ची स्मेल है, वो ख़त्म हो जाए और अच्छे से मसाला भुन जाए। जब मसाला भुन ही रहा है तो मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। मैंने नमक टेस्ट के हिसाब से डाला है। भुना कुटा ज़ीरा पाउडर आधे छोटे चम्मच, काली मिर्चों का पाउडर एक चौथाई चम्मच, आधे छोटे चम्मच लाल मिर्चों का पाउडर डाल रही हूँ और डालकर इस मसाले को अच्छे से मिला लूँगी। देखिए प्याज टमाटर मसालों के साथ में अच्छे से मिल रहा है और इसको लगातार भूनना है दो तीन मिनट तक, जिससे मसाला कच्चा नहीं रहे और अच्छे से भुन जाए, मिल जाए। प्याज टमाटर घुलने लगा है और मसाला भुन चुका है, अच्छे से पैन में लग रहा है ये मसाला। फ्लेम लो कर रही हूँ और अब मैं इसमें आलू डाल रही हूँ। मैंने यहाँ पे दो तीन आलू उबला हुआ लिया है और तोड़कर हाथों से बस डाल दिया है और डालकर इस भुने हुए मसाले में इसे मिला दे रही हूँ। इस तरह से अगर आप आलू बनाएंगे ना तो टेस्टी बहुत बनेगा ये। तो इसी तरह से आपको बनाना है और तीन चार मिनट तक भून लेना है और आलू रेडी हो गया है। इधर हमने जो हमारा आटा बनाकर रखा था उसको मैंने ना बेल लिया है और डबल लोई को चिपका कर बेला है, जिससे हम दो रोटियां बनाएंगे। तो बस इसी तरह से गरम तवे पे मैंने इसे बेल कर डाल दिया है फ्रेंड्स। और अब इसकी साइड चेंज करती हूँ बीस तीस सेकंड बाद में। और अब देखें एक रोटी से आपकी दो शीट्स बनकर तैयार हो जाएगी। बहुत ही इजी तरीका है फ्रेंड्स, इस तरह से आप भी ये शीट्स बनाइएगा। मैंने डिटेल रेसिपी डाली है, आप जाकर चेक कीजिएगा कैसे बनाते हैं इसका शीट्स। तो देखिए सारे के सारे मैंने रोटियां बना ली हैं और ये शीट इस तरह से हमारी तैयार हो जाती है। फटाफट फ़ौरन ये बनकर तैयार होता है। तो जब ये शीट्स रेडी हो गई हैं तो चलें फटाफट नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। आप चाहे तो इस नाश्ते को इस तरह से बनाने से पहले रोटियां बनाकर कैसरोल में भी रख सकते हैं, ये अच्छी रहती है।
तो नेक्स्ट स्टेप में हमने बोर्ड लेना है और बोर्ड के ऊपर हमारी ये जो शीट है ना वो ले लेनी है। इसी के साथ इसके ऊपर हम थोड़ा सा फ्लेवर दे रहे हैं तो मैंने यहाँ पे केचप लिया है और केचप को मैं इसके ऊपर डालकर पूरा स्प्रेड कर ले रही हूँ। इस तरह से केचप का फ्लेवर इसमें अच्छा आता है, आप चाहे तो कोई और भी सॉस यानी मेयोनीज़ वगैरह भी लगा सकते हैं। इसके ऊपर आलू की जो मसाला है ना वो अच्छे से हमें लगाना है बीच में। इस तरह से ये बहुत ज़्यादा चटपटा बनेगा, टेस्टी बनेगा और आलू अच्छे से लगा देने के बाद में आप चाहे तो इसको प्लेन भी बना सकते हैं, नहीं तो इसमें फ्लेवर भी दे सकते हैं। मैं यहाँ पे अंडा डाल रही हूँ तो मैंने अंडे को बॉयल कर लिया है और यहाँ पे डाला है। और इसके एंड्स पे हमें फ्रेंड्स ग्लू लगाना है तो मैंने ना एक चम्मच मैदा लिया, उसमें दो चम्मच पानी डालकर ग्लू बनाया है और उसी को हमें अप्लाई करना है जिससे ये चिपक जाएगा और ये खुलेगा नहीं। तो अगर आप इस तरह से रोटी से बना रहे हैं ना तो आप पानी की जगह पे यही ग्लू या पेस्ट अप्लाई कीजिएगा तो बहुत अच्छे से चिपकता है। और ये देखिए सारा हमारा स्नैक बनकर तैयार हो गया है अब। तो बस इसी तरह से आपको सारे के सारे नाश्ते को बनाकर तैयार कर लेना है। देखिए कितने अच्छे से सील हुआ है और ये खुलेगा भी नहीं। तो बस जब ये पूरा नाश्ता तैयार हो चुका है फ्रेंड्स तो चलिए नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जहाँ पे हमें क्या करना है कि इसे शैलो फ्राई करना है। शैलो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ ऑयल लिया है कढ़ाई में और अच्छे से मैंने इसे तेज़ आंच पे गर्म कर लिया है। ऑयल जब अच्छा गर्म हो तभी इसमें डालिएगा और इस तरह से मैंने डाल दिया है इसमें और डालकर इसको लगातार सिकने दे रही हूँ। एक साइड पे जब ये हो जाएगा, एक दो मिनट बाद में इसकी साइड को चेंज कीजिएगा और देखें कितना प्यारा सा कलर आता जा रहा है, बिल्कुल गोल्डन से हो जाते हैं ये और इनको ज़्यादा टाइम नहीं लगता है फ्राई होने में। देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने जो ग्लू है वो इतने अच्छे से लगाया है कि ये स्टिक हो गया है और खुल भी नहीं रहा है ऑयल में। तो आप बेझिझक इस नाश्ते को फटाफट ट्राई कर सकते हैं। तो अभी के अभी जाकर आप किचन में इस नाश्ते को बना लीजिए और शाम के टाइम में आज का ये नया स्नैक घर में बनाकर सबको ज़रूर खिलाइए। तो देखिए लगातार मैंने इसे अलट पलट करते हुए फ्राई कर लिया है। गोल्डन प्यारा सा सुनहरा सा कलर आ गया है, बिल्कुल क्रिस्पी सा दिख रहा है ये और बहुत ज़्यादा क्रंची है, टेस्टी बहुत है। तो सारे के सारे हमें हमारे स्नैक को इसी तरह से फ्राई कर लेना है और चलें बस इसी तरह से झटपट फटाफट आपका ये मज़ेदार कुरकुरा टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। बस सिंपली आप इसे केचप के साथ में सर्व कीजिएगा, बहुत अच्छा बनेगा, बहुत अच्छा लगता है। I hope friends आपको ये मज़ेदार इवनिंग स्नैक की रेसिपी अच्छी लगी होगी और आप इसे ट्राई भी करेंगे। बहुत ही ज़्यादा उम्दा बेहतरीन सी रेसिपी है फ्रेंड्स, तो एक बार आप भी इसे ज़रूर बनाइएगा। बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है, मज़े की लगती है और बनाने में देखा आपने कितना आसान है, घर की मौजूद चीज़ों से बनकर तैयार होता है। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही क्रिस्पी है, क्रंची बहुत है और बहुत ज़्यादा अच्छे से है बना हुआ। तो एक बार आप भी इसे ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको पफ वगैरह खाना अच्छा लगता है तो आपको ये आलू अंडे का मज़ेदार कुरकुरा नाश्ता बहुत पसंद आएगा। इसी तरह की और भी ज़बरदस्त धमाकेदार रेसिपीज़ मैंने डाली हैं चैनल पे, अगर आपको देखनी है तो प्लीज़ जाकर चैनल चेक कीजिएगा, देखिएगा और बनी कैसी मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लग रही है लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.